सो गाइस, अब जानते हैं किन तरीकों से आप बेस्ट VAPT यानी vulnerability assessment penetration testing perform कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको सारे पॉइंटर्स बताने वाला हूँ, तो आपका काम है बस उन पॉइंटर्स को नोट डाउन करना, उन पे ध्यान देना, उन्हें फोकस के साथ परफॉर्म करना। तो बिना किसी देरी के चलिए समझते हैं। सबसे पहला पॉइंटर कि आपको एक अच्छा सा स्कोप डिफाइन करना है। देखिए, आपका जो भी टारगेट है उसके अंदर से पहले आपको एक अपना मिनिएचर टारगेट सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जांपल, अगर आपका कोई डोमेन है x Y Z dot com, तो new dot X Y Z dot com एक उसका सब डोमेन हो सकता है, जिसमें वो जो सब डोमेन है हो सकता है वो आपने केयरफुली चूज करा हो जहां पर ट्रैफिक कम आ रहा हो या जहां पर पैरामीटर्स ज्यादा हो, ये आपको चूज आउट करना है। एंड फिर उस स्कोप पे आपको आगे के प्रोसेसेस फॉलो करना है, जिसमें से सबसे पहला आता है पैरामीटर्स फाइंड आउट करना। आपको अलग-अलग तरीके से सारे पैरामीटर्स फाइंड आउट करना है। सेकेंडली, आपको नेक्स्ट पॉइंटर मैं बता दूं, यहाँ पर आपको domain lookup, whois lookup and various records find out करने हैं डीएनएस के। ये आपको बेसिक चीजें परफॉर्म करनी है। फिर जो आपने पैरामीटर्स फाइंड आउट करें उसमें से filter out the active parameters. So आपको यहाँ पर एक्टिव पैरामीटर्स को फिल्टर आउट करना होगा। फिर उसके बाद आपको ओपन पोर्ट फाइंड आउट करनी है। So next pointer is finding open ports. Open ports आप फाइंड आउट करेंगे। फिर जो आपने एक्टिवली पैरामीटर छाटे थे उन पे आपको टेस्टिंग करनी है, यानी performing penetration testing on the ports and the parameters. So आपको Penetration Testing परफॉर्म करते वक्त सारे मेजर जो भी बग्स हैं जैसे XSS, SQL, CSRF, XXE, command injection हो गया, LFI, RFI, ये सारे आपको टेस्ट करना है। एंड जैसे ही जो मिलते जाते हैं आपको रिपोर्ट में लिखते रहना है, क्योंकि रिपोर्ट में लिखने के बाद आपको एक प्रोसेस और रहेगा, वो आपको अच्छे से परफॉर्म करना है, बट एट मोमेंट्स आपको फाइंडिंग्स सारी लिखनी है। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं WSCEH बैच। अब इस बैच में ऐसा क्या खास है, देखिए WSCEH बैच में आपको 20 प्लस प्रीमियम मॉड्यूल्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ ही साथ कई सारे अमेजिंग टूल्स आपको मिलेंगे, क्विजेस, असाइनमेंट्स एंड टेस्ट, ये आपको अपस्किल करेंगे, आपको Cheat sheets प्रोवाइड होगी एंड नोट्स प्रोवाइड होंगे ताकि आप अपनी नॉलेज को और ज्यादा रिफाइन कर सकें। Proper theoretical and practical concepts पे काम किया जाएगा, यानी आप थ्योरी भी सीखेंगे और साथ ही साथ प्रैक्टिकल्स पे ज्यादा फोकस करेंगे। प्रैक्टिकल लैब सेटअप करी जाएगी, उनके असाइनमेंट्स होंगे एंड मैनी मोर। अब ज्यादा डिटेल के लिए आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। अब मैं आपको रिकमेंड करूंगा जितने भी प्रोसेसेस आप कर रहे हैं उनके टाइमली स्क्रीनशॉट लेते रहें। टाइमली स्क्रीनशॉट लेंगे तो आपके पास पीओसी रहेगा, यानी प्रूफ ऑफ कंसेप्ट। आप सारे स्टेप्स डिफाइन करते हुए स्क्रीनशॉट ऐड कर सकते हैं ताकि आपकी जो पीओसी वो ज्यादा ऑथेंटिक लगे। ये आप चीजें परफॉर्म कर सकते हैं। अब यहाँ पर रैंडमली आपको अपनी रिपोर्ट में डेटा ऐड नहीं करना है। याद रखिए आपको रिस्क एनालिसिस करना है। रिस्क एनालिसिस यानी सारे वल्नरेबिलिटीज जो निकाली है उनमें से जो रिस्की है उसको टॉप पे एंड जो रिस्की नहीं है उसको डाउन, यानी हाई टू लो आपको अरेंज करना होगा। अब जब हाई टू लो अरेंज करेंगे उसी अरेंजमेंट में आपको अपनी रिपोर्ट में लिखना होगा उसे एंड ये चीज़ें परफॉर्म करनी है। अब नो डाउट इन सारे प्रोसेसेस में आपको कहीं ना कहीं ब्रेक लाएगी या आपको ऐसा लगेगा कि डेड एंड है। इन केसेस में आपको क्या करना है, हेल्प लेनी है एआई की, फॉर्म की, फॉर्म्स जो है सपोर्ट फॉर्म्स, वहाँ पर आप चीज़ें ऐड कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, ये आपको हेल्प करेगा। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक, ये चीज़ें आप जब थोरली चेकआउट करेंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर आउट होने लगेगी। अब बेस्ट टेक्निक फाइंड आउट करने के लिए मैं आपको एक बेस्ट तरीका बताता हूँ। आप जो भी प्रोसेस कर रहे हैं उसको नोट डाउन करो। कैसे कि आपने आज सबडोमेन निकाला तो किस वेबसाइट का यूज करके सबडोमेन निकाला, पहली लाइन। फिर आपने कुछ और सर्चेस करा तो नेक्स्ट लाइन में लिखो कि क्या आपने सर्च करा। ऐसा आप खुद का एक रोड मैप बनाओ जिससे अगर आप उस पेपर को चेक करते हो तो आपको दिखेगा कि क्या-क्या चीजें आपने थ्रू आउट द सेशन करी। अब उसको आप चाहें तो और चीजें ऐड ऑन कर सकते हैं, उसको चाहे तो जंबल कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं कि पहले ये करना चाहिए फिर ये करना चाहिए, ये चीजें आप कर सकते हैं। अब इससे होगा क्या, आपकी एक प्रॉपर चेकलिस्ट डिफाइंड हो जाएगी। अब जब अगर आपके पास एक खुद की Penetration Testing चेकलिस्ट है, उसको आप अच्छे से फॉलो करोगे तो कहीं भी दिक्कत नहीं आएगी किसी भी प्रोसेस में। तो ये बेस्ट तरीका है जो आपको फॉलो अप करना है। तो होप आपको ये चीजें क्लियर हो गई हो। एंड आगे बढ़ते हैं हम हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे, जहां हम और चीजें जानेंगे।